हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बढ़िया होंगे। तो फ्रेंड्स, आज बना रही हूँ मैं एक न्यू एंड डिफरेंट रेसिपी। तो चलिए देखते हैं कैसे बनता है हमारा ये रेसिपी। तो सबसे पहले मैंने एक बर्तन में एक कटोरा आटा ले रखा है और उसी कटोरे से एक कटोरा मैंने मैदा ले रखा है और चम्मच से दो चम्मच करीब मैंने सूजी ले रखी है और थोड़ा सा अजवाइन ले रखा है मैंने और टेस्ट के अकॉर्डिंग मैंने नमक ले रखा है और थोड़े से सूखे मसाले ले रखे हैं, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर और हल्दी पाउडर और बारीक कटा हुआ हरा धनिया ले रखा है मैंने। और मोइन के लिए थोड़ा सा मैंने इसमें तेल ले रखा है और अब मैं इसको अच्छे से एक बार मिक्स कर लूँगी। सबको मैं एक साथ मिक्स कर लूँगी और ये देख सकते हैं। और मैं इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करके एक सॉफ्ट सा डो तैयार कर लूँगी इसका मैं। और सॉफ्ट ही बनाऊँगी मैं डो को, ज़्यादा टाइट नहीं बनाऊँगी। ये देख सकते हैं मेरा एकदम से डो रेडी हो चुका है और अब मैं इसमें हाथ में थोड़ा सा तेल लगा के इसको थोड़ी देर में रेस्ट के लिए छोड़ दूँगी। ये आटा मेरा रेस्ट हो चुका है आटे को। और अब मैं इसको रोटी के उसमें बेल दूँगी। रोटी से बड़े साइज़ का बेलूँगी मैं इसको। इसको मैंने दो हिस्सों में डिवाइड किया है। ये देख सकते हैं दो बड़ी बड़ी रोटियाँ बना लूँगी मैं और एक तो मैंने बना ली है। और अब इसको मैं चाकू या चाकू की मदद से इसमें मैं कट लगा लूँगी। आप किसी कटर के मदद से भी लगा सकते हैं इसमें कट। मैं चाकू से लगा रही हूँ और इसको मैं कट लगा के ये देख सकते हैं, इसे चारों कोनों से मैं कट लगा के एक शेप दे दूँगी। और अब मैं इसको हल्के हाथों से इनको प्रेस करते हुए हल्के से रोल राउंड शेप में घुमा लूँगी। ये देख सकते हैं हल्के हल्के ही घुमाऊँगी, ज़्यादा टाइट नहीं, नहीं तो ये पिचक जाएँगे। देख सकते हैं आप कैसे भी शेप देख सक, दे सकते हैं। ये देख सकते हैं फ्रेंड्स कितने अच्छे से बन के निकल रहे हैं। ऐसे मैं सबको बना के रेडी कर लूँगी। ये देख सकते हैं मैंने सारे बना के रेडी कर लिए हैं। ये मेरे सब रेडी हो चुके हैं। थोड़ी देर मैं इनको रेस्ट के लिए छोड़ दूँगी। और अब यहाँ पे मेरा तेल मैंने गर्म होने के लिए रख दिया था। तेल मेरा गर्म हो चुका था और अब मैं इसमें इनको डाल के इनको अच्छे से पकाऊँगी मैं। और मीडियम लो फ्लेम पे ही पकाऊँगी ताकि ये मेरे अच्छे से पके और एक ये एकदम क्रिस्पी एंड क्रंची बने। और इवनिंग स्नैक्स के उसमें भी बना सकते हैं आप, बच्चों के लिए कभी भी बना सकते हैं, बच्चे हो या बड़े सबको ये रेसिपी बहुत पसंद आती है। एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो देख सकते हैं ऐसे पलटते हुए साइड चेंज करते हुए पकाऊँगी मैं इनको, अच्छे से कुरकुरे होने तक पकाऊँगी। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं एकदम से मेरे पक्के रेडी हो चुके हैं। और ये देख सकते हैं कितना प्यारा कलर आया है। और अब मैं इनको एक प्लेट में निकाल लूँगी। प्लेट में मैंने निकाल के रख दिए हैं। तो देख सकते हैं कितनी क्रिस्पी बने हैं। ये देख सकते हैं दिखने में भी एकदम फूले फूले कितनी अच्छी अच्छा कलर आया है, कितने अच्छे लग रहे हैं। तो ये देख सकते हैं एकदम क्रिस्पी बने हैं। मैंने एक तोड़ के भी दिखा दिया है। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये रेसिपी पसंद आती है तो please like share and subscribe ज़रूर करें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।